Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आई हूँ baba mandir और मैं घर से वीडियो शूट नहीं कर पाई, यहीं से शूट कर रही हूँ, तो उसके लिए सॉरी। इतना ज़्यादा भीड़ देख के आप लोगों को लग रहा होगा कि ये सावन का महीना है, क्योंकि सावन में यहाँ काफ़ी ज़्यादा भीड़ होता है, पर ऐसा नहीं है, ये सावन का महीना बिल्कुल भी नहीं है तब इतना भीड़ है, क्योंकि शायद आज पूर्णिमा था। यहाँ के बारे में आप लोग शायद जानते होंगे और नहीं जानते तो मैं बता दूँ, ये baba mandir जो है वो deoghar jharkhand में है और ये जो है यहाँ शिव भगवान का पूजा होता है और ये नवा ज्योतिर्लिंग है, मैं आप लोगों को बता दूँ। तो मैंने सोचा कि मैं खुद भी दिखा दूँ कि हाँ मैं ही हूँ, मैं ही वीडियो बना रही हूँ। तो मैं जा रही थी पूजा करने के लिए। जैसा कि आप लोगों ने देखा पहले यहाँ काफ़ी ज़्यादा भीड़ था और लगभग दो तीन घंटे लाइन में लगने के बाद जो है वो हम लोग नीचे आए। नीचे वाला जो था वो भी देखो इतना ज़्यादा भरा हुआ था, इतना ज़्यादा भीड़ था वहाँ पे उस दिन। उसके बाद यहाँ नीचे में भी एक दो घंटा लाइन में लगने के बाद फिर हम लोग मतलब baba mandir के कुछ दूर पे आए थे। वीडियो में बहुत छोटा है पर काफ़ी टाइम हम लोग लाइन में लगे हुए थे। देख रहे हो लाइन ख़त्म ही नहीं हो रहा, बिल्कुल ख़त्म नहीं हो रहा था। मतलब सब मिला के कम से कम हम लोग उस दिन पाँच छः घंटे लाइन में रहे होंगे। यहाँ साइड में काफ़ी सारे पंडित जी बैठे हुए होते हैं और पूजा होता है बहुत सारा, जिसको जो पूजा करवाना होता है वो पूजा यहाँ करवाते हैं लोग। उसके बाद फिर हम लोग baba mandir के बहुत ज़्यादा करीब आ गए थे, मतलब अब था लगभग पंद्रह से बीस मिनट का रास्ता, अभी भी पंद्रह बीस मिनट लगना था पूजा करने के लिए। तो फाइनली हम लोग पहुँच गए। ये है जो मेन गेट है baba mandir का, जो जिससे हम लोग अंदर जाते हैं, मंदिर के अंदर जाते हैं। और वीडियो बनाना यहाँ बिल्कुल भी अलाउ नहीं था, पर मैंने किसी तरह थोड़ा बहुत वीडियो बनाया, पर मैं अंदर का वीडियो नहीं बना पाई क्योंकि मैंने बोला ना अलाउ ही नहीं था वीडियो बनाना। यहाँ तक ही मैंने बनाया वो ही बहुत ज़्यादा है, मैं <laughs> बहुत मेहनत करके मैंने वीडियो बनाया है इसका। तो यहाँ पे जो है लक्ष्मी माता और गणेश जी जो गेट पे बने हुए हैं और भी काफ़ी सारे भगवान जी बने हुए हैं। और ये रहा baba mandir का अंदर, वो भी अभी अंदर नहीं आए हैं हम लोग। वो जो आपको दिख रहा है जो छोटा सा गेट है उसके अंदर जब जाते हैं तब आपको भोलेनाथ का दर्शन मिलेगा। इतना आसान तो नहीं है यार। तो उसके बाद फिर हम लोग गए, पूजा किया हमने, फिर आ गए बाहर। और ये है पार्वती माता का मंदिर जहाँ से मैं वीडियो शूट कर रही थी। यहाँ से मंदिर काफ़ी अच्छा दिख रहा था। फिर मैंने सारे जगह पूजा किया और उसके बाद फिर मैं आ गई प्रणाम करने बाहर से। और ना तो मैं पार्वती माता के मंदिर में वीडियो बना पाई, ना तो भोलेनाथ के मंदिर में, क्योंकि यहाँ काफ़ी ज़्यादा भीड़ होता है। फ़ोन लेके वीडियो बनाना एकदम मतलब इम्पॉसिबल है, आप नहीं बना सकते हो और बनाने दिया भी नहीं जाता है।
उसके बाद फिर आपको मैं अच्छे से दिखा दूँ, ये है भोलेनाथ का मंदिर और ये है माता पार्वती का मंदिर, जहाँ की वो रेड रेड जो आपको धागा दिख रहा होगा वो बंधा हुआ होता है, इसको गठबंधन शायद बोलते हैं। उसके बाद यहाँ से निकल रहा है नीर, ये ही मेन प्रसाद है भोलेनाथ का। लोग बोलते हैं कि इधर से ये प्रसाद ले लो, वो प्रसाद ले लो, पर जो सबसे मेन प्रसाद होता है वो ये ही होता है, नीर जो चढ़ाया जाता है भोलेनाथ को, तो इधर से निकलता है। उसके बाद फिर हम लोग बंधवा रहे थे अपने हाथ में धागा, और ये है मेरी एक फ्रेंड, इनको अपना फेस बिल्कुल नहीं दिखाना था इसलिए मैंने वीडियो में नहीं लिया। उसके बाद फिर मैं भी बंधवा रही थी पंडित जी से धागा, और मेरा जो चूड़ी है वो पंडित जी को बार बार डिस्टर्ब कर रहा था और वो बोल रहे थे कि बेटा ये पकड़ लो आप, <laughs> नहीं तो मैं नहीं बांध पाऊँगा, देख रहे हो आप।
उसके बाद हमने दिया पंडित जी को दक्षिणा जो उनका था, और उसके बाद फिर हम लोग निकल गए वहाँ से बाहर। तो मैंने किया लास्ट टाइम भगवान जी को प्रणाम, मतलब आज का लास्ट टाइम, वैसे लास्ट टाइम नहीं। उसके बाद फिर हम लोग चले गए प्रसाद की दुकान पे, यहाँ भी प्रसाद लिया मैंने।
और ये जो आप देख रहे हो वो deoghar जो भी लोग आते हैं वो ये ही प्रसाद लेके जाते हैं। उसके बाद फिर ये देखो, ये हूँ मैं, मैंने सोचा क्यों ना एक बार मैं भी दिखा दूँ आप लोगों को। उसके बाद फिर मैं आ गई पेट पूजा करने के लिए, क्योंकि बहुत ज़्यादा टाइम हो गया था यार, लगभग तीन चार बज गए थे और मेरे पेट में बहुत बड़ा बड़ा सा चूहा दौड़ रहा था। जैसे ही मैंने खाना को देखा मेरे दिल में बहुत ज़्यादा सुकून महसूस हुआ और मैं अब खाना खाऊंगी। उसके बाद मैंने खाना खाया कुछ देर में, फिर मैं चली आई वहाँ से बाहर, क्योंकि अब घर जाना था और सोना था। और आप भी करो वीडियो को लाइक, आप मत सो जाना।